सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।
जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल GURUJI WORLD में। साथियों, आज इस वीडियो में भारत रत्न से संबंधित 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे, क्योंकि परीक्षा में साथियों हर एक परीक्षा में जिस परीक्षा की भी बात करें तो उसमें भारत रत्न से संबंधित अलग-अलग प्रकार के प्रश्न आपसे पूछे जाते हैं। तो साथियों ज-, जितने भी अभी तक प्रश्न बन चुके हैं परीक्षाओं में, उन सभी प्रश्नों को साथियों कवर किया गया है इस मात्र एक वीडियो में। ठीक है, तो क्लास आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है। सभी क्वेश्चंस को हम लोग देखेंगे, इस टॉपिक का एक भी क्वेश्चन साथियों आपसे नहीं छूटेगा। चलिए, तो पहला प्रश्न है, इसका राइट आंसर आपको बताना है कि पहली बार भारत रत्न पुरस्कार कब दिया गया, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो 1 जनवरी 1950 को, या 2 जनवरी 1954 को, 18 अगस्त 1971 को, या 15 अगस्त 1999 को। चलिए, तो यहाँ पर साथियों आप लोग ध्यान रखेंगे कि जो पहली बार भारत रत्न पुरस्कार दिया गया वो 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को दिया गया। सबसे पहले यहाँ पर मैं आपको बता दूं उन्नीस सौ चौवन में जो था वो कितने लोगों को भारत रत्न दिया गया, 3 लोगों को भारत रत्न दिया गया। तो प्रश्न आपसे ये पूछा जाता है कि बताइए उन्नीस सौ चौवन में से उन्नीस सौ चौवन में निम्नलिखित में से किसे भारत रत्न नहीं दिया गया। तो 3 लोगों को दिया गया, वो उनके नाम आपको ध्यान रखना है। डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण को दिया गया, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी को दिया गया, डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकटरमण को दिया गया। इन तीनों के नाम आप लोग ध्यान रखेंगे। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताने की कोशिश कीजिए। चलिए, भारत रत्न पुरस्कार की स्थापना 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को किसने की थी? देखिए, पहला प्रश्न आपने देखा था कि पहली बार भारत रत्न पुरस्कार कब दिया गया, 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को दिया गया। अब पूछा जा रहा है उसी दिन इसकी स्थापना हुई थी, तो इसकी स्थापना जब हुई थी तो साथियों किसने इसकी स्थापना की थी, तो आपको ध्यान रखना है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा भारत रत्न पुरस्कार की स्थापना की गई थी। और कब की गई थी, 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को की गई थी। यह बात आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। आपसे यहां पर पूछा जा रहा है कि सबसे पहले भारत रत्न पुरस्कार से किनको सम्मानित किया गया, बताइए। देखिए साथियों, अभी मैंने आपको 3 व्यक्तियों के नाम बताए थे। मैंने आपको बताया था कि उन्नीस सौ चौवन में 3 व्यक्तियों को भारत रत्न पुरस्कार दिए गए। किसे किसे दिए गए? सर्वपल्ली राधाकृष्ण को दिए गए, उसके अलावा चक्रवर्ती राजगोपालाचारी को दिए गए और चंद्रशेखर वेंकटरमन को दिए गए। ये 3 ऐसे व्यक्ति हैं जिनको सबसे पहले भारत रत्न पुरस्कार दिए गए। अच्छा, सबसे पहले आ जाए, सबसे पहले किसको दिया गया वो भी आपको बताऊंगा इस वीडियो में। चलिए, अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का आपके सामने प्रश्न है। यहां पर आपको बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। भारत रत्न सबसे पहले किसके द्वारा प्रदान किया गया, बताइए।
तो किसके द्वारा प्रदान किया गया? एच जे कानिया के द्वारा, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा या सर्वपल्ली राधाकृष्ण के द्वारा? तो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, भारत रत्न जो दिया गया सबसे पहले वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा दिया गया। ये उस समय के साथियों प्रथम राष्ट्रपति थे, आप लोग ध्यान रखेंगे। तो जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। भारत रत्न पुरस्कार का आकार कैसा होता है ये आपसे पूछा जा रहा है साथियों। देखिए भारत रत्न के अगर पुरस्कार की यहाँ पर हम लोग बात करते हैं तो कुछ इस प्रकार का साथियों भारत रत्न का पुरस्कार का आकार होता है, कैसा होता है ये आप लोग ध्यान रखेंगे एक बार। चलिए तो थोड़ा सा जैसे मुझसे साथियों बन सकता है टेढ़ा बेड़ा, वैसे मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया। तो कैसा होता है, पृथ्वी के गोल तरह होता है तो गोल नहीं होता है, सिक्के की तरह भी गोल नहीं होता है, पीपल के पत्ते की तरह होता है। तो पीपल के पत्ते की तरह मैंने बनाने की कोशिश की थी साथियों। तो आंसर जिनका भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि भारत रत्न पुरस्कार में कितने रुपए की राशि दी जाती है, एक करोड़ की, दस लाख की, शून्य या आपके पांच करोड़ की। तो आपको ध्यान रखना है साथियों, जब किसी को भारत रत्न दिया जाता है तो इसमें कोई भी पैसा नहीं दिया जाता है, इसलिए आंसर आपका किसके साथ जाता है, ऑप्शन नंबर सी के साथ हो जाता है। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है और बताने की कोशिश करेंगे राइट आंसर क्या होगा। पूछा आपसे ये जा रहा है कि भारत रत्न पाने वाले सबसे युवा शख्स कौन थे, यानी कि सबसे कम उम्र में भारत रत्न किसको दिया गया था? सचिन तेंदुलकर को, अटल बिहारी वाजपेयी को, प्रणब मुखर्जी को, किसको दिया गया था ये आपसे साथियों पूछा जा रहा है, बताने की कोशिश करेंगे। चलिए तो जो लोग भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए के साथ हैं उन सभी का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर अगर बात करें प्रणब मुखर्जी की, तो प्रणब मुखर्जी को साथियों कब भारत रत्न दिया गया था? 2019 में इनको भारत रत्न दिया गया था। इनके साथ दो और लोगों को भारत रत्न दिया गया था। तो हो सकता है आपसे ये पूछा जाए कि 2019 में किसको किसको दिया गया था, तो प्रणब मुखर्जी को, नानाजी देशमुख को और भूपेन हजारिका को, इन तीन व्यक्तियों के नाम आपको ध्यान रखना है। 2019 में इनको भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था, आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए उसके बाद यहाँ पर अगर बात करें अटल बिहारी वाजपेयी, तो अटल बिहारी वाजपेयी को कब भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था? 2015 में इनको दिया गया था। और इन्हीं के साथ मदन मोहन मालवीय को, यानी कि 2015 में अटल बिहारी वाजपेयी को भी दिया गया था और मदन मोहन मालवीय को भी दिया गया था। ये दोनों बातें आप लोग ध्यान रखेंगे। चलिए अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न, खेल जगत में भारत रत्न पाने वाले पहले शख्स कौन थे, आपसे पूछा जा रहा है। देखिए एक बात मैं आपके यहाँ पर क्लियर कर देता हूं, जो मदन मोहन मालवीय को 2015 में भारत रत्न दिया गया था, ये मरणोपरांत दिया गया था। तो मरणोपरांत शब्द प्रश्न में जरूर होगा साथियों।
तो खेल जगत में भारत रत्न पाने वाले पहले शख्स विराट कोहली थे, सचिन तेंदुलकर थे, कपिल देव थे। साथियों, क्या होगा इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर बताने की कोशिश कीजिए। तो सचिन तेंदुलकर की अगर बात करते हैं तो सबसे कम उम्र में किसको भारत रत्न दिया गया, तब भी आपका आंसर सचिन तेंदुलकर होना चाहिए। और पूछे कि खेल जगत में भारत रत्न सबसे पहले किस शख्स को दिया गया, तब भी आपका उत्तर क्या होना चाहिए, सचिन तेंदुलकर ही आपका साथियों उत्तर होना चाहिए। उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न। साथियों, वीडियो अगर आपको पसंद आ रही है तो आप सभी लोग वीडियो को लाइक करके एक बार वीडियो को शेयर करेंगे और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। उसके बाद देखिए कि भारत रत्न पाने वाले पहले वैज्ञानिक कौन थे, यानी कि कौन, देखिए अभी आपने देख लिया खिलाड़ी सबसे पहला ऐसा कौन था जिसको भारत रत्न दिया गया, वो मैंने आपको बता दिया, सचिन तेंदुलकर थे। सबसे पहले साथियों किन तीन लोगों को मिला, तो उन तीन लोगों के नाम मैंने आपको बता दिए। अब कभी-कभी प्रश्न आपसे ये पूछा जाता है, देखिए भाई मान लीजिए तीनों के ही नाम दे देंगे, जो उन्नीस सौ चौवन में, ठीक उन्नीस सौ चौवन में जिन, जिन सभी को तीन लोगों को मिला उन सभी के नाम भी दे दिए जाएंगे और आपसे पूछा यह जाएगा कि किसको सबसे पहले मिला, तो आप कंफ्यूज हो जाओगे। तो वो भी साथियों मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। चलिए अभी आप लोग इसका राइट आंसर बताने की कोशिश कीजिए, क्या इसका सही उत्तर हो सकता है। तो जिनका भी आंसर यहां पर ऑप्शन नंबर ए है, यानी कि सीवी रमन, उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट हो जाता है। उन्नीस सौ चौवन में सीवी रमन साथियों अगर बात करें भारत रत्न पाने वाले पहले वैज्ञानिक थे। अगर बात करें साथियों पंडित जवाहरलाल नेहरू को कब भारत रत्न दिया गया था, तो आप लोग ध्यान रखेंगे पंडित जवाहरलाल नेहरू को 1955 में मिला था। कब मिला था? 1955 में मिला था, यहाँ पर लिखा हुआ है साथियों। अगर साथियों यहाँ पर बात करें 1955 में और किसको किसको भारत रत्न दिया गया, तो भगवान दास को दिया गया, मोक्ष गुंडम को दिया गया, ये आपको ध्यान रखना है। भारत रत्न किसके द्वारा प्रदान किया जाता है? प्रधानमंत्री के द्वारा, राष्ट्रपति के द्वारा, रक्षा मंत्री के द्वारा या गृह मंत्री के द्वारा? तो साथियों उस समय का जो प्रधान राष्ट्रपति होता है उसके द्वारा दिया जाता है भारत रत्न पुरस्कार। ये बात आपको ध्यान रखना है, इसलिए जिनका भी आंसर यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी है तो बिल्कुल करेक्ट आंसर। अब उसके बाद देखिए कि भारत रत्न किसे देना है, इसकी सिफारिश किसके द्वारा की जाती है। भारत रत्न किसे देना है, इसकी सिफारिश किसके द्वारा। देखिए अगर आपसे प्रश्न में यह पूछ लिया जाए, जैसा कि अभी मैंने आपको बताया था कि प्रदान कौन करता है, यानी कि भारत रत्न प्रदान कौन करता है, भारत रत्न देता कौन है, तो देते तो राष्ट्रपति हैं, लेकिन ये राष्ट्रपति जो है किसी एक की सिफारिश पर देते हैं। अब वही आपसे यहाँ पर पूछा जा रहा है, तो किसकी सिफारिश पर देते हैं? राष्ट्रपति तो भारत रत्न पुरस्कार प्रदान करते हैं, लेकिन प्रधानमंत्री की सिफारिश पर प्रदान करते हैं। बात आपको ध्यान रखना है, दोनों ही पॉइंट आप लोग ध्यान रखेंगे। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न है कि भारत रत्न पुरस्कार किस रंग के फीते में पहनाया जाता है, आपसे पूछा जा रहा है। देखिए अभी भारत रत्न का आकार आपने देखा था, तो साथियों पीपल के पत्ते के समान उसका आकार होता है। अब आपसे ये पूछा जा रहा है कि भारत रत्न पुरस्कार किस रंग के फीते में पहनाया जाता है, सफेद, लाल, हरा या काला। तो आपको ध्यान रखना है यहाँ पर भारत रत्न पुरस्कार सफेद रंग के फीते में पहनाया जाता है, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए हो जाता है। उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न, चलिए यहाँ पर आपसे साथियों पूछा जा रहा है कि भारत रत्न अब तक कितने गैर नागरिकों को दिया जा चुका है, यानी कि जो भारत के नागरिक नहीं है ऐसे वो कितने लोग हैं जिनको भारत रत्न दिया जा चुका है। तो साथियों उनको, उनकी संख्या की अगर बात करते हैं तो दो ऐसे व्यक्ति हैं, यह बात आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद देखिए कि भारत रत्न किन दो गैर नागरिकों को दिया जा चुका है। अभी यहाँ पर आपने साथियों देखा था कि पूछा गया था कि भारत रत्न अब तक कितने गैर नागरिकों को दिया जा चुका है, यानी कि कितने विदेशियों को दिया जा चुका है, तो दो लोगों को दिया जा चुका है। अब उन दो लोगों के नाम क्या है वो भी साथियों यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ। तो साथियों सबसे पहले जो दिया गया था वो खान अब्दुल गफ्फार खान को दिया गया था और उसके बाद नेल्सन मंडेला को दिया गया था। ये दो ऐसे साथियों गैर नागरिक हैं जो विदेशी हैं, जो साथियों अगर बात करें इनको भारत रत्न पुरस्कार दिया गया। तो इसलिए आंसर आपका किसके साथ जाता है, ऑप्शन नंबर सी के साथ जाता है। और जो लोग भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी के साथ हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका। चलिए अब उसके बाद देखिए भारत रत्न से सम्मानित पहली भारतीय महिला कौन थी, आपसे यहाँ पर साथियों पूछा जा रहा है और बताने की कोशिश करना है आपको राइट आंसर क्या हो सकता है। सरोजिनी नायडू, इंदिरा गांधी, सोनिया गांधी या लता मंगेशकर। राइट आंसर की अगर बात करते हैं तो इंदिरा गांधी आपको ध्यान रखना है, यानी कि भारत रत्न से सम्मानित भारत की पहली महिला की अगर बात करें तो इंदिरा गांधी आप लोग ध्यान रखेंगे। तो जो लोग भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी के साथ हैं बिल्कुल करेक्ट हैं। अब उसके बाद देखिए पहली बार मरणोपरांत भारत रत्न पुरस्कार किसे दिया गया था? अटल बिहारी वाजपेयी को, अबुल कलाम, अब्दुल कलाम को, इंदिरा गांधी को या लाल बहादुर शास्त्री को? क्या होगा साथियों इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर बताने की कोशिश कीजिए, बताइए। देखिए यहाँ पर अगर बात करते हैं साथियों पहली बार मरणोपरांत भारत रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? लाल बहादुर शास्त्री को दिया गया था। और कब किया गया था? तो 1966 में किया गया था, यह बात भी आपको ध्यान रखना है। अगर बात करें इंदिरा गांधी को कब भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था तो 1971 में दिया गया था। अगर बात करें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को कब दिया गया था तो उन्नीस सौ बासठ में दिया गया था, यह बात भी आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि उन्नीस सौ सत्तासी में भारत रत्न पाने वाले प्रथम विदेशी कौन थे, बताइए। चलिए क्या होगा साथियों इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर मैंने आपको बताया कि दो ऐसे लोग हैं जो जो विदेशी हैं जिनको भारत रत्न दिया गया। एक तो आपके खान अब्दुल गफ्फार खान को सबसे पहले दिया गया और उसके बाद नेल्सन मंडेला को दिया गया। तो अगर बात करें खान अब्दुल गफ्फार खान को कब दिया गया, उन्नीस सौ सत्तासी में इनको भारत रत्न दिया गया। इसलिए आंसर आपका किसके साथ जाता है, ऑप्शन नंबर बी के साथ जाता है। और जो लोग भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी के साथ हैं बिल्कुल करेक्ट आंसर है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए यहां पर आपसे साथियों पूछा जा रहा है, चलिए।
1990 में भारत रत्न पाने वाले दूसरे विदेशी कौन थे? देखिए दो लोगों को दिया गया, यह भी आपको मालूम चल गया। पहले वाले को, पहले कौन किसको दिया गया? खान अब्दुल गफ्फार खान को दिया गया। कब दिया गया? उन्नीस सौ सत्तासी में दिया गया। जो दूसरे विदेशी नागरिक है उनको, वो किसको दिया गया? नेल्सन मंडेला को दिया गया। और कब दिया गया? तो 1990 में दिया गया। जितनी जानकारी साथियों आपको इस क्लास में दी जा रही है आप सभी को ध्यान रखना है, क्योंकि एग्जाम में साथियों क्वेश्चंस बनेंगे तो इन्हीं सारी क्लासेस से क्वेश्चंस बनेंगे, इसलिए आपको साथियों बिल्कुल भी परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। बीसवें नंबर का प्रश्न देखिए कि मरणोपरांत भारत रत्न पाने वाली पहली महिला कौन थी? देखिए अभी आपने देखे थे कि मरणोपरांत भारत रत्न पाने वाले पहले व्यक्ति कौन थे, तो उस समय मैंने आपको बताया था लाल बहादुर शास्त्री। लेकिन यहाँ पर साथियों पहली महिला की बात चल रही है, मरणोपरांत भारत रत्न पाने वाली पहली महिला कौन थी साथियों? अरुणा आसफ अली थी। इनका नाम आपको ध्यान रखना है और उन्नीस सौ सत्तानवे में इनको ये मिला था। ठीक है, तो इसलिए जो लोग भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी के साथ हैं उन सभी का बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है कि 2019 में भारत रत्न से किसको सम्मानित किया गया था? तो साथियों किसको सम्मानित किया गया था, आपसे यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है और आपको बताना है कि इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो सकता है, बताइए। चलिए तो अगर बात करते हैं साथियों, यहाँ पर अगर बात करें तो प्रणब मुखर्जी को दिया गया था, नानाजी देशमुख को दिया गया था और भूपेन हजारिका को दिया गया था। इसलिए आंसर आपका किसके साथ जाएगा? ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। ये तो 2019 की बात हो गई। तो 2019 में भारत रत्न किनको सम्मानित किया गया था? प्रणब मुखर्जी को, भूपेन हजारिका को और नानाजी देशमुख को। ये बात आपको ध्यान रखना है। चलिए अब उसके बाद देखेंगे अगले नंबर का प्रश्न है कि भारत रत्न पाने वाले पहले उद्योगपति कौन थे? पहले वैज्ञानिक भी आपने देख लिए, पहले खिलाड़ी भी आपने देख लिए। अब आपसे पूछा जा रहा है कि पहले उद्योगपति ऐसे कौन थे जिनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया? तो उनका नाम रतन टाटा था, जे आर डी टाटा था, धीरू भाई अंबानी था या गोपीनाथ बोरदोलोई था। तो उनका नाम साथियों क्या था? जे आर डी टाटा उनका नाम था जिनको भारत रत्न से सम्मानित किया गया और ये पहले ऐसे उद्योगपति थे जिनको भारत रत्न दिया गया। नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन देखिए कि भारत रत्न पाने वाले भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? ये आपसे साथियों पूछा जा रहा है और आपको बताना है इस प्रश्न का सही उत्तर क्या हो सकता है। देखिए देखिए सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पर बात करें मोटा मोटी तौर पर ये तो आपसे पूछ लिया गया कि भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे, ठीक है। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि साथियों, अगर आपसे पूछ लिया जाए कि कोई क्या ऐसे राष्ट्रपति भी हुआ कर, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भी दिया गया है, कब दिया गया? उन्नीस सौ बासठ में इनको दिया गया भारत रत्न। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं भारत रत्न पाने वाले पहले अगर प्रधानमंत्री की बात करते हैं तो पंडित जवाहरलाल नेहरू का नाम आपको ध्यान रखना है। अगर लाल बहादुर शास्त्री की बात करें तो अभी मैंने आपको बताया था मरणोपरांत पुरस्कार पाने वाले ऐसे कोई पहले व्यक्ति हैं तो वो लाल बहादुर शास्त्री हैं, उन्नीस सौ छियासठ में इनको दिया गया था। अगर आपसे पूछे जाकिर हुसैन को कब दिया गया था तो जाकिर हुसैन को साथियों उन्नीस सौ तिरसठ में दिया गया था। इंदिरा गांधी को कब दिया गया था तो उन्नीस सौ इकहत्तर में इंदिरा गांधी को दिया गया था। यह बात भी आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का प्रश्न।
भारत रत्न मरणोपरांत देने की शुरुआत कब से हुई? तो साथियों अभी अभी मैंने आपको बताया था कि सबसे पहले पहले ऐसे व्यक्ति कौन थे जिनको मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया, और मैंने आपको ये भी बताया था कि किस वर्ष में दिया गया था। मैंने आपको बताया था कि लाल बहादुर शास्त्री ऐसे पहले व्यक्ति हैं जिनको मरणोपरांत भारत रत्न दिया गया, और कब दिया गया? उन्नीस सौ छियासठ में दिया गया। ये दो बातें आपको ध्यान रखना है। अच्छा, मुझे ये बताइए कि कभी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को भी भारत रत्न दिया गया था? तो प्रश्न आपसे साथियों इस प्रकार से बन जाता है कि भीमराव अंबेडकर को भारत रत्न किस वर्ष दिया गया? तो 1990 में दिया गया। यह बात आपको ध्यान रखना है। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि राजीव गांधी को भारत रत्न कब दिया गया? तो उन्नीस सौ इक्यानवे को दिया गया, उन्नीस सौ इक्यानवे में। और उन्नीस सौ इक्यानवे में साथियों राजीव गांधी को भी दिया गया था, सरदार वल्लभ भाई पटेल को भी दिया गया था और मोरारजी देसाई को भी दिया गया था। तो इन तीनों व्यक्तियों को साथियों उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत रत्न पुरस्कार दिया जाता है। यह बात आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का जो प्रश्न है, यहां पर आपका राइट आंसर साथियों क्या हो सकता है बताने की कोशिश करेंगे। किस वर्ष में किए गए संशोधन के बाद अब भारत रत्न पुरस्कार को प्रदान करने के लिए कोई विशेष क्षेत्र निर्धारित नहीं किया गया है? 2011, 2015, 2018 या 2022? चलिए क्या होगा साथियों इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको ध्यान रखना है किस वर्ष में किए गए संशोधन। तो 2011 में एक संशोधन किया गया था। इस संशोधन के बाद क्या हुआ कि भारत रत्न पुरस्कार को प्रदान करने के लिए कोई विशेष क्षेत्र निर्धारित नहीं किया गया, इसलिए आंसर आपका किसके साथ जाता है? ऑप्शन नंबर ए के साथ जाता है। अब उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट नंबर का क्वेश्चन है कि भारत रत्न पुरस्कार कहाँ बनाया जाता है। जो पुरस्कार है साथियों ये कहाँ पर बनाया जाता है? पठानकोट, अली अलीपुर, पानीपत या जयपुर में। तो पश्चिम बंगाल में साथियों भारत रत्न पुरस्कार बनाया जाता है और पश्चिम बंगाल के अलीपुर में बनाया जाता है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट बात आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। मैं आपको साथियों ये बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि कई कई बार एग्जामिनर इस प्रकार के प्रश्न रखता है। अगर एग्जामिनर को साथियों इस टॉपिक से क्वेश्चंस को कठिन बनाना होता है तो वो कैसे प्रश्न देता है कि बताइए भाई इनमें से यानी कि लता मंगेशकर को कब भारत रत्न पुरस्कार दिया गया, या उस्ताद बिस्मिल्लाह खां को कब भारत रत्न पुरस्कार दिया गया, या पूछ लिया जाए भीमराव अंबेडकर को कब भारत रत्न पुरस्कार दिया गया। तो इनकी साथियों वर्ष भी आपको ध्यान रखना है। जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है नाम उनके मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए अभी भीमराव अंबेडकर का तो मैंने आपको बताया था, भीमराव अंबेडकर को और नेल्सन मंडेला को 1990 में भारत रत्न पुरस्कार दिया गया था। उसके अलावा 2001 में किसको किसको दिया गया? दो लोगों को दिया गया 2001 में भारत रत्न पुरस्कार। कौन कौन है? लता मंगेशकर हैं और बिस्मिल्लाह खान है। रविशंकर की अगर बात करते हैं तो 1999 में इनको भारत रत्न पुरस्कार दिया गया, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का जो प्रश्न है कि भारत रत्न के अगले भाग में किसकी आकृति होती है, ये आपसे साथियों यहाँ पर पूछा जा रहा है, बताइए। चलिए जो भारत रत्न का अगला भाग होता है साथियों, यहाँ पर किसकी आकृति जो है वो अंकित होती है, ये आपसे साथियों पूछा जा रहा है, बताने की कोशिश कीजिए, बताइए। चलिए, तो भारत रत्न कुछ किस प्रकार का होता है, मैं यहाँ पर साथियों ड्रॉ करने की कोशिश करता हूँ। ड्रॉ करने की कोशिश साथियों मैं यहाँ पर आपके लिए कुछ करता हूँ। देखिए भाई, इस प्रकार की होती है, यानी कि जैसे पीपल का पत्ता नहीं होता भाई, उस प्रकार से यहाँ पर होती है। और यहाँ पर आप लोग देख पाएंगे इसी पर सूर्य की आकृति जो है वो अंकित होती है। इसलिए आंसर आपका किसके साथ जाता है, ऑप्शन नंबर ए के साथ जाता है। यानी कि भारत रत्न के अगले भाग में किसकी आकृति अंकित होती है, सूर्य की आकृति अंकित होती है। तो जो लोग भी यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए के साथ हैं तो बिल्कुल करेक्ट आंसर है आपका भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए कि भारत रत्न पाने वाले पहले वैज्ञानिक कौन थे साथियों। अब आपके सामने तीन ऐसे प्रश्न आएंगे जो आप लोग इसी क्लास में पहले पढ़ चुके हो। इन तीन प्रश्नों के माध्यम से आपको ये मालूम पड़ जाएगा कि आपका ध्यान क्या क्लास में ही था या इसके बाहर था। तो आप लोग बताइए, अभी मैंने आपका इसका आंसर बताया था, भारत रत्न पाने वाले पहले वैज्ञानिक कौन थे, तो सीवी रमन थे। ये बात आपको ध्यान रखना। भारत रत्न किसके द्वारा प्रदान किया जाता है, यानी कि किसके द्वारा दिया जाता है, कौन भारत रत्न देता है। दो तरह के प्रश्न साथियों मैंने आपको बताए थे। मैंने आपको यह बताया था कि किसकी सिफारिश पर भारत रत्न देता है, तो साथियों प्रधानमंत्री की सिफारिश पर दिए जाते हैं, और कौन देता है तो राष्ट्रपति देते हैं। यानी कि राष्ट्रपति जो है भारत रत्न पुरस्कार उनको प्रदान करते हैं, उनको देते हैं। किनको देते हैं, जिनकी सिफारिश की जाती है प्रधानमंत्री के द्वारा। तो ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान रखना है। तो साथियों बात करें ये 30 क्वेश्चंस के माध्यम से हमने पूरे भारत रत्न टॉपिक को कंप्लीट करने की कोशिश की। उम्मीद करता हूं क्लास आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो क्लास को लाइक करके एक बार शेयर लगाएंगे, और शेयर करके साथियों क्या करेंगे, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करेंगे। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।
सब्सक्राइब करें GURUJI WORLD और बेल आइकन को प्रेस करें सबसे पहले सिलेक्शन के लिए।